नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihari news और मैं हूं यति आपके साथ। हर अभिभावक अपने बच्चों को स्कूल पढ़ने के लिए भेजते हैं। वह यही उम्मीद करते हैं कि उनका बच्चा पढ़ लिख कर आगे बढ़े, अपनी ज़िंदगी में कुछ हासिल करे, उसका भविष्य बेहतर बने। वहीं बात करें बिहार के शिक्षा नीति की, तो हम आए दिन ये खबर सुनते रहते हैं कि बिहार पढ़ाई के मामले में काफ़ी पीछे है। बिहार भारत का एक ऐसा राज्य है जो शिक्षा के स्तर में भारत के अड़तीस राज्यों में सबसे नीचे आता है। इन सब के अलावे अगर हम बात करें निचले स्तर के शिक्षा की, अर्थात प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च स्तर के शिक्षा की, तो बिहार में कुल इकहत्तर हजार आठ सौ बत्तीस विद्यालय हैं, जिनमें दो करोड़ चौंतीस लाख बच्चे शिक्षा ग्रहण करने जाते हैं। बिहार सरकार काफी तत्पर रहती है, आए दिन बड़े ऐसे नियम बनाती है ताकि बच्चों को पढ़ाई में कोई भी कमी ना हो। वहीं जो भी स्टूडेंट्स अच्छा करते हैं उनको इनाम भी दिया जाता है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि बिहार बोर्ड की तरफ से दसवीं बारहवीं के टॉपर्स लिस्ट में जो भी बच्चे शामिल हैं उनको डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जयंती यानी 3 दिसंबर 2022 को सम्मानित किया जाएगा। सम्मानित होने वाले स्टूडेंट्स में टॉप 10 स्टूडेंट्स दसवीं के होंगे, वहीं टॉप 5 स्टूडेंट्स बारहवीं के होंगे। जो भी बच्चे दसवीं बारहवीं के प्रथम स्थान वाले होंगे उनको एक एक लाख रुपए की मूल राशि दी जाएगी। इसी के साथ दूसरे स्थान पाने वाले बच्चों को पचहत्तर हजार रुपए दिए जाएंगे। साथ ही तीसरे स्थान पर जो भी बच्चे होंगे उन्हें पचास पचास हजार रुपए दिए जाएंगे। बारहवीं के तीनों स्ट्रीम के टॉपर्स को इनाम भी दिया जाएगा। इसी के साथ जो भी स्टूडेंट्स टॉपर लिस्ट में शामिल होंगे उन सभी को laptop, Kindle, e book reader, medal, प्रशासित पत्र भी दिया जाएगा। नतीजों के अनुसार बिहार इंटर की परीक्षा में अंकित कुमार गुप्ता ने कॉमर्स में टॉप किया था, वहीं संगम राज ने आर्ट्स एवं सौरभ कुमार ने साइंस में टॉप किया था। इसी के साथ आपको बताते चले कि दसवीं के स्टूडेंट्स 4 से 10 नवंबर में जो भी शामिल टॉपर्स होंगे उन सभी को दस दस हजार रुपए भी राशि दी जाएगी। साथ ही उनको लैपटॉप भी दिया जाएगा। नतीजों के अनुसार बिहार इंटर की परीक्षा में अंकित कुमार गुप्ता ने कॉमर्स में टॉप किया था, वहीं संगम राज ने आर्ट्स स्ट्रीम में टॉप किया था और सौरभ कुमार ने साइंस में टॉप किया था। इस योजना में दसवीं व बारहवीं के टॉपर्स को अवार्ड देते समय बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष आनंद किशोर भी मौजूद रहेंगे। शिक्षा विभाग के मंत्री व अपर मुखिया सचिव भी शामिल होंगे। टॉपर्स को सम्मानित किए जाने वाले आयोजन के मौके पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जीवन से जुड़ी प्रदर्शनी भी दिखाई जाएगी। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आगे की तमाम खबरों के लिए देखते रहें Bihari news. धन्यवाद।